5 जुलाई और 6 जुलाई का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ 5 और 6 जुलाई के एक सिंह राशिफल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपके जीवन में आपको देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में हम बात कर लेते हैं। अभी जो 5 जुलाई का दिन है ये शुक्रवार का दिन है और आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि है। अमावस्या का दिन जो होता है वो अपने आप में खास दिन होता है, सिद्ध दिन होता है, महत्वपूर्ण दिन होता है। इस दिन ध्रुव नाम का योग बना है, आर्द्र नक्षत्र रहेगा, चंद्रमा मिथुन राशि में होंगे और सूर्य भी मिथुन राशि में है और शुक्र भी मिथुन राशि में है, तो त्रिग्रही योग तो मिथुन राशि में बना हुआ है। सूर्य के नक्षत्र की बात की जाए तो अभी तक सूर्य आर्द्र नक्षत्र में थे, जो काफ़ी क्रूर स्वभाव का नक्षत्र होता है, लेकिन आज सूर्य रात्रि में आर्द्र नक्षत्र से निकलकर पुनर्वसु नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे, जो भगवान विष्णु का है और भगवान बृहस्पति का है। इसके अलावा इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बना है, जो पूरा दिन बनने वाला है। अब इस दिन के राहु काल के समय की बात करें, ये वो समय अवधि है जिस समय में आपको कोई नया कार्य नहीं करना चाहिए, कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। वो है सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक। अब 6 जुलाई की अगर देखें तो शनिवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है और पुनर्वसु नक्षत्र है। व्याघात नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा मिथुन राशि में है, लेकिन आज ही चंद्रमा रात्रि में राशि शाम को राशि बदलकर कर्क राशि में आ जाएंगे, अपनी राशि में। सूर्य मिथुन राशि पुनर्वसु नक्षत्र में त्रिपुष्कर योग बना है, पूरा दिन बनेगा और अगले दिन तक बनेगा। अब इस दिन के जो राहुकाल का समय है वो समय होगा सुबह आठ बजकर सत्तावन मिनट से दस बजकर बयालीस मिनट तक। ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे इन दोनों इन दोनों दिनों के जो नक्षत्र ग्रह हैं उनका प्रभाव। सबसे पहले हम बात करेंगे 5 जुलाई के बारे में, जो अपने आप में काफ़ी विशेष दिन है। क्यों विशेष है? क्योंकि आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि है। अमावस्या तिथि का जो दिन होता है ये पितरों के तर्पण करने के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। और इस दिन और भी कई चीज़ें हैं, कई तो अच्छे योग बने हैं। भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करने का दिन है, जप तप पुण्य दान करने का दिन है और इन कार्यों को करने से पूर्वज प्रसन्न भी होते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है।
तो इस दिन आप क्या करेंगे, एक कार्य जरूर करें इस दिन, अपने पितरों का नाम लेकर सुबह को एक लोटे में जल लें और जल में थोड़ी सी रोली जल में थोड़े से फूल डालें, तिल डालें और फिर उसके बाद ये आप सूर्यदेव को चढ़ा दें अपने मन से, सच्चे मन से पितरों का नाम लेकर। और मंत्रों का जप कर सकते हैं, मंत्र बहुत अच्छे होते हैं, पितृ चालीसा का जप भी कर सकते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। अब जहाँ तक राशिफल का सवाल है, हेल्थ की अगर बात की जाए तो ठीक ठाक रहेगी। अगर हेल्थ इशू चल रहे हैं तो थोड़े से ध्यान रखने की आवश्यकता होगी, ओवरऑल देखेंगे तो ठीक ठाक रहेगी। मानसिक शांति के लिए आपको हर तरह की तनाव को दूर करने का प्रयास करना है, समाधान करना है। देखिए, बीते दिनों में जितना धन आपने आज को बेहतर बनाने के लिए इन्वेस्ट किया था उसका फ़ायदा आज आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आज आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिश करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो हालातों का सामना करें धैर्य से, क्योंकि अच्छे परिणाम तभी तो मिलेंगे आपको। व्यापारियों की बात करूं तो बहुत अच्छा दिन है। धन संपत्ति के मामले में चाहे आप कोई भी कार्य करते हैं, बहुत अच्छा दिन है। व्यवसाय आपका अच्छा रहेगा। और हाँ, व्यवसाय के सिलसिले में यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं। ये यात्राएं बहुत सकारात्मक रिजल्ट भी आपको देंगी। आपके पास समय तो होगा, लेकिन ऐसा हो सकता है कि समय होने के बावजूद आप कुछ ऐसा ना कर पाएँ जो आपको संतुष्टि दे। तो सबसे पहले है खुद को संतुष्ट रखना, गलतफहमी से बाहर निकलना। कोई भी गलतफहमी अगर आपके मन में चल रही है तो उससे बाहर निकलने का कार्य करें। आज शाम को आपके जीवन साथी आपके लिए किसी तरह का कोई तोहफा आपको देने वाले हैं, जिससे आपका जो जीवन है उसमें काफ़ी सुखद एहसास आपको देखने को मिलेंगे। आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आत्मविश्वास में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। यह आपको खुश और संतुष्ट मूड में भी रखेगा। इसे आप अपने लाभ के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। निश्चित रूप से लाभ तो मिलेगा ही मिलेगा। एक होता है व्यक्ति का सकारात्मक दृष्टिकोण और आत्मसम्मान, आत्मविश्वास भी, या फिर खुद के लिए आश्वासन अपने आप को खुद देना। इससे क्या होता है कि आप अपने आसपास के लोगों को बहुत अधिक प्रभावित कर पाते हैं जहां ज़रूरत होती है। दोपहर का समय ज़्यादा अच्छा है, साढ़े बारह बजे से तीन बजे तक का समय बहुत शुभ है किसी भी अच्छे काम को करने के लिए, बहुत अच्छा रहेगा। और हाँ, क्रीम रंग के वस्त्र जरूर धारण करें, क्योंकि क्रीम रंग आज आपका भाग्यशाली रंग रहने वाला है, जो एनर्जी को भी बढ़ाएगा, आकर्षण को भी बढ़ाएगा। तो इसलिए इन कार्यों को ज़रूर करें। बाकी अमावस्या का दिन है, जो मैंने उपाय बताए वो उपाय आपको करने चाहिए ताकि आपको भगवान विष्णु का भी आशीर्वाद प्राप्त हो सके, भगवान शिव का भी। अब बात करेंगे 6 जुलाई के बारे में। 6 जुलाई का दिन, देखिए एक और चीज़ थी कि सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन हो चुका है। सूर्य आपकी राशि के स्वामी हैं और मिथुन राशि आपके ग्यारहवें भाव में है। अभी पुनर्वसु नक्षत्र जो कि गुरु बृहस्पति का नक्षत्र है उसके नक्षत्र में पहुंच चुके हैं। काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ इनको देखने को मिलने वाले हैं।
अब रिजल्ट क्या मिलेंगे? आमतौर पर तो आप बहुत कॉन्फिडेंट व्यक्ति हैं, जातक हैं, चाहे पुरुष हैं चाहे महिला हैं, आत्मविश्वासी हैं, लेकिन आप पाएंगे कि विरोधी जो होते हैं ना वो कई बार बहुत ज़्यादा दबाव डाल देते हैं, जिससे आपका आत्मविश्वास कम होने लगता है। तो कभी भी अपने आप को विरोधियों की नज़र से मत देखना। सामने वाला आपके लिए क्या कह रहा है, वो आपको कितना नीचे दिखा रहा है, उस पर बिल्कुल भी ध्यान मत देना। अपने दिमाग में आप उनकी बातों को घर ना करने देना। आप अपनी अच्छाई पर भरोसा करें, अपने ऊपर भरोसा करें। आपको अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए और अगर ऐसा है तो बहुत अच्छा है, क्योंकि यही ये चीज़ें हैं जो आपको ऊपर उठाती हैं। अगर आप निवेश के बारे में सोच रहे हैं तो निवेश के लिए सारे विकल्प तलाशी। आप संपत्ति, दूसरे किसी निवेश का मन आपके मन में है तो निवेश के लिए कई सारे आपके लिए सामने विकल्प होंगे जिन्हें देखकर आप हैरान होंगे। तो क्यों ना ऐसी चीज़ों को तलाशें, उन पर काम करें। आज आपको कुछ ऐसी नई जानकारियाँ भी मिलेंगी जिससे आपको बड़ा अच्छा फ़ायदा हो सकता है। उन जानकारियों के लिए आप काफ़ी जिससे मिली उसको धन्यवाद बोल सकते हैं। अब उनकी बात करते हैं जो अविवाहित है। अगर आपके ऊपर माता पिता का प्रेशर है शादी को लेकर और घबराहट मन में है तो बाहरी दबाव से बचें, अपने अंदर की सुने, माता पिता को अपनी भावनाओं को अवगत कराएं तो अच्छा रहेगा। बाद में सबको पछताना पड़े उससे अच्छा है कि आप पहले चीज़ों को मैनेज करना सीखें। आज आप काफ़ी खुशी का अनुभव भी कर पाएंगे। अब शिक्षा की मैं बात करूं तो देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में ओवरऑल स्थितियां हैं वो ठीक ठाक है, ठीक ठाक समय रहने वाला है। और जब ठीक ठाक समय रहने वाला है तो यानी कि आप जो चाहे वो कर भी सकते हैं, चीज़ों को बेहतर भी बना सकते हैं। तो कुल मिलाकर मैं कहूँगी दोनों दिन आपके लिए अच्छे रहेंगे। अच्छे से इन दो दिनों को एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।